नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो आज हम सबसे पहले ये देखने वाले हैं कि Bitcoin आने वाले एक हफ्ते में, क्योंकि आज मंडे है तो आने वाले हफ्ते में क्या-क्या कर सकता है, ठीक है। तो हमारी आज की पूरी वीडियो इसी के हिसाब से रहेगी कि Bitcoin क्या कर सकता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम आएंगे मंथ पे, ठीक है। यहाँ पे हमने जो हॉल्विंग का वीडियो बनाना था उसका शायद मार्क लगा हुआ है। तो सबसे पहले जब मंथ पे आए तो हमें एक चीज़ यहाँ पे दिखी, वो ये दिखी कि यहाँ पे एक बन रहा है डिमांड जोन। कहाँ पे डिमांड जोन बन रहा है? इस जगह पे डिमांड जोन बन रहा है। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये लेगिन कैंडल बेस लेग आउट, ठीक है। और अगर आप उसको लेगिन नहीं मान रहे हैं, बोल रहे हैं कि भैया जो पुरानी वीडियो आपने बनाई थी उसमें आपने लेगिन मतलब को बताया था कि बड़ी रहेगी, तो आप मत मानिए। एक ऐसा भी डिमांड जोन होता है जिसमें लेगिन नहीं होती है। तो वो जो एडवांस टॉपिक्स हैं टेक्निकल एनालिसिस के, तो अभी तो खैर मैंने टेक्निकल एनालिसिस चैनल पे डाली ही नहीं है, बहुत कम, बहुत बेयर मिनिमम डाली है, तो उसमें भी कवर नहीं हुआ होगा। तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये जो, ये जो टॉपिक है, सॉरी मतलब ये जो डिमांड जोन है, ये मतलब मार्किंग टाइम फ्रेम का डिमांड जोन है। हम इसको और भी इधर तक कर सकते हैं, लेकिन अभी यहीं पे रखेंगे। अगर कोई कुछ खास नहीं मिलता है तो हम इसको पूरा और एक्सटेंड करेंगे। तो अभी के हिसाब से ये एक डिमांड जोन बन रहा है, किस पे? मंथली के टाइम फ्रेम पे। और कहीं डिमांड जोन बन रहा है, देखो यहाँ, यहाँ भी ये भी, ये भी आप डिमांड जोन मान सकते हो, ये इतना पूरा मान सकते हो, लेकिन जो मतलब एक क्लासिक सी आ, ये बन रही है कैंडल बेस कैंडल, मैं सिर्फ उतना ही लूँगा क्योंकि कैसे भी, भी आ, ये है एग्जीक्यूशन का, ठीक है, सॉरी ये है मार्किंग का। तो एग्जीक्यूशन के समय हमें बहुत ज़्यादा सतर्क रहना होता है, लेकिन मार्किंग हम थोड़ी इधर उधर भी करते हैं तो उतना कुछ खास फर्क पड़ता नहीं, ठीक है। तो ये जो रेड वो है रेक्टेंगल, ये हमें दिखा रहा है ये मंथली का डिमांड जोन है। अगर आप वहीं पे साथ में देखेंगे तो यहाँ पे एक वीकली का भी डिमांड जोन बन रहा है, ठीक है। अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे एक वीकली का डिमांड जोन बन रहा है। मैं इस वीकली के डिमांड जोन को आ, कर देता हूँ येलो, और इसके अंदर भी येलो ही भर देता हूँ। तो इस हिसाब से हमें ये पता चल रहा है कि जो रेड का रेक्टेंगल है वो है मंथली का डिमांड जोन, और जो येलो का रेक्टेंगल है वो है वीकली का डिमांड जोन। अब देखो, अगर एकदम बहुत ही अच्छी बात करें तो अगर मंथली डिमांड जोन जो रेड वाला है, मंथली डिमांड जोन के अंदर ये वीकली वाला डिमांड जोन आता तो सोने पे सुहागा होता, लेकिन ये थोड़ा सा ऊपर है तो मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत बुरा है। अनटिल एंड अनलेस अगर कोई प्राइस किसी भी मंथली के डिमांड जोन को हिट करके सॉरी मंथली के सप्लाई जोन को हिट करके आ रही है, तब तक इतना कुछ खास फर्क पड़ेगा नहीं। और यहाँ पे आप देखिए तो 74, मतलब ये प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से आ रही है, कहीं भी कोई सप्लाई जोन हिट नहीं की है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। और ये बात हो रही है फरवरी 2024 की, जो मैं अभी मार्क किया हूँ ये वीकली का डिमांड जोन, ठीक, एक ये हो गया।
अब हम आते हैं यहाँ पे, अगर मोटा मोटा देखें, अगर हम इसको लेग आउट माने, इसको लेग इन, ठीक है, उस हिसाब से माने, तो यहाँ पे भी हम एक वीकली डिमांड जोन मार्क कर सकते हैं। ये आ, मैं इसको लेगिन बोल दिया था, आ, मतलब मेरा मतलब है कि अगर इसको बेस माने और ये कंसिडर करें कि लेगिन कैंडल इसमें है नहीं, लेग आउट दो है, तो अगर आप देखेंगे तो ये भी बहुत ही खूबसूरत एक डिमांड जोन बना रहा है, ठीक है। तो हम इसकी मार्किंग यहाँ से भी कर सकते हैं और चाहिए तो नीचे वाली कर देते हैं, लेकिन हम पूरा एरिया कवर करेंगे तो इसको भी मैं कर दूंगा येलो, ठीक है। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मैं कैसे डिमांड जोन वगैरह मार्क कर रहा हूँ, तो आप मेरा डिमांड जोन और सप्लाई जोन वाला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए और कुछ है, कुछ खास और बन नहीं रहा है। अब हम आते हैं डेली के टाइम फ्रेम पे। देखो ये वीकली का हो गया, हमने यहाँ पे देखा वीकली पे हमें एक और चीज़ ध्यान देनी पड़ेगी कि वीकली पे ये बना रहा है एक सप्लाई जोन, ठीक है। यहाँ पे यहीं पे ये पे एक सप्लाई जोन बना रहा है। इसको इसको हम अभी के लिए नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं या इसका कलर कुछ अलग भी रख सकते हैं। इसको यही वाला कलर रख देते हैं, ये वाला जो है, जो कुछ भी कलर है, हाँ ठीक है। तो अभी ये कलर लग दिया तो ये अपना सप्लाई जोन है, प्राइस यहाँ से हिट करके नीचे आ सकती है, ठीक है। वो बात की बात है, अगर गई भी तो 57 से 63 जाएगी तो हमें ठीक ठाक आ, मतलब अगर मान लीजिए कि तीन तीन छः तो अप्रॉक्सीमेटली दस बारह परसेंट का रिटर्न मिल सकता है, ठीक है। अब अब हम जाएंगे डेली पे, ठीक है। तो वीकली हो गया, डेली हो गया, हमने दोनों के डिमांड जोन वगैरह मार्क कर दिए हैं, ठीक। अब हम आते हैं यहाँ, इसको करते हैं हल्का सा जूम, इतना जूम करेंगे, आहा हा हा, ये देखिए क्या खूबसूरत नज़ारा है। यहाँ पे एक वो आ रहा है, इसको मैं वाइट कर देता हूँ। यहाँ पे एक डिमांड जोन आ रहा है जो कि मंथली के, जिसकी जो जो डिस्टल लाइन है वो मंथली के डिमांड जोन में है और उसकी जो प्रॉक्सिमल लाइन है वो वीकली के डिमांड जोन में है, और ये जो डिमांड जोन बन रहा है ये डेली के टाइम फ्रेम पे है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत ही खूबसूरत डिमांड जोन हो सकता है। लेकिन देखो अगर मान लो, मैं एक बार आपको एक चीज़ बता दूं, अगर मान लो एक डिमांड जोन यहाँ बन रहा है, ठीक है, और एक डिमांड जोन यहाँ बन रहा है, तो हम प्रेफरेंस किसको देंगे? हम प्रेफरेंस इस वाले को देंगे, इसको। मतलब मान लो दोनों का क्वालिफिकेशन सेम है, ऐसा नहीं है कि एक मंथ का है एक वीक का है, मान लो दोनों भी मंथ से सपोर्टेड हैं, दोनों भी डे के एग्जीक्यूशन टाइम फ्रेम पे है, तो हम इंपॉर्टेंट इसको देंगे। क्यों? क्योंकि मान लो प्राइस आता है, ठीक है, मान लो प्राइस यहाँ से ऊपर से नीचे आता है, तो वो सबसे पहले इस डिमांड जोन को हिट करेगा। सिंस इसका और इसका दोनों का वैल्यू सेम है, तो जब ये इसको हिट करेगा तो यहीं से ऊपर चला जाएगा। और अगर हम इस डिमांड जोन में एंट्री के इंतजार करेंगे तो शायद हमारी एंट्री मिस हो जाए, क्योंकि भाई प्राइस तो ऊपर से ही ऊपर ऐसे निकल जाएगा, ठीक है।
अब हम आते हैं यहाँ पे जो हमने मार्क करके रखा था, इसको और जूम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक, आ, एक डिमांड जोन बना है और यहाँ पर भी एक डिमांड जोन बन रहा है जिसकी डिजिटल लाइन ये हो सकती है। और आप देखें तो यहाँ पे भी बन रहा है, लेकिन वहाँ तक नहीं जाएंगे हम, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो बहुत गैप हो रहा है, मतलब अभी आप देखो तो वो कहीं फोर्टी थाउजेंड के आसपास है और अभी प्राइस क्या चल रही है, अभी प्राइस चल रही है फिफ्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो सत्रह हजार गिरे, मतलब समझ रहे हो ये नॉर्मल नहीं है, ठीक है। तो अभी हम इसको वन डे के टाइम फ्रेम पे हमने जब मार्क किया तो जो सबसे ऊपर का कौन सा मिल रहा है हमें, सबसे ऊपर का जो टाइम, जो डिमांड जोन मिल रहा है वो ये वाला डिमांड जोन है, ये यहाँ पे, ठीक है, ये वाला डिमांड जोन है विच इज कमिंग अप्रॉक्सीमेटली, ये कहीं ये फ्रेश तो है, हाँ फ्रेश है, ठीक है, which is coming approximately fifty one thousand seven fifty seven, ठीक है। अभी मैं ये सब पहले डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि मैंने ये जो fifty one thousand seven fifty seven का मार्क लिया है ये किस हिसाब से लिया है। अब हम देखते हैं कि ट्रेंड वगैरह कैसा चल रहा है इसका। तो ट्वेंटी डेज़ का ये में देखेंगे, ट्वेंटी डेज़ का ये में इसको नीचे तो पुश कर रहा है, ठीक है। और हम और भी और भी देखेंगे, सिर्फ एक ट्रेंड पे नहीं मानेंगे। हम अगर फिफ्टी डेज़ का देखें तो फिफ्टी डेज़ का काफ़ी न्यूट्रल है। इसका ट्रेंड जो देखते हैं हम, हम ट्रेंड जाके एक काम करेंगे, हम वीकली पे ट्रेंड देखेंगे क्योंकि हम डेली पे ट्रेड ले रहे हैं। तो let's go weekly and see the trend. Trend देखने के लिए हम वीकली पे पहुंचे, ये ये लगा है, ठीक है। तो ट्रेंड कहीं ना कहीं अभी साइडवेज है और ये ऊपर की तरफ थोड़ा बहुत अग्रसर है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि अपवर्ड्स है, ये अभी साइडवेज ही है, लेकिन ये ऊपर की तरफ, तरफ अग्रसर है, ठीक है। अब इसको कर देते हैं डिलीट और आते हैं फिर से डेली के टाइम फ्रेम पे। डेली के टाइम फ्रेम पे आते ही हमें ये बात पता चली कि हमने जो मार्क किया था वो किया था fifty one thousand seven fifty seven पे। अब क्योंकि ये Bitcoin है, हम थोड़ा बहुत लेंगे, कितना डिफरेंस ले सकते हैं हम, मान लीजिए पाँच परसेंट और बढ़ा के चलेंगे। तो मैं कैल्सी ऑन कर लेता हूँ, फाइव परसेंट का रेस दे, टेन परसेंट का रेस दे, आई थिंक एक बार फाइव करके देखते हैं। Fifty sorry fifty one thousand seven fifty seven, ठीक है, पच्चीस eighty seven plus fifty one thousand seven fifty seven, ठीक है, तो ये फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर कितना आ रहा है, fifty four three forty four, fifty four, ठीक है, पाँच परसेंट का अगर हम मार्जिन ले रहे हैं तो हम लेते हैं fifty four three fifty, three forty four लेना था, लेकिन अभी वो बहुत ही नीचे जाके बहुत एक्यूरेसी के साथ मार्क करना ट्राई करता हूँ मैं, फोर्टी फोर आना चाहिए, कितना था, थ्री फोर्टी फोर आना चाहिए, fifty four three fifty three, हाँ पैंतीस पे ही आया, इसको फोर्टी फोर थोड़ा सा ऊपर जो भी कर लूँ क्या, लेकिन इतना भी जूम करके कोई बात नहीं, मैं मार्क कर देता हूँ, हो सकता है थोड़ा टाइम ले, अब इससे ज़्यादा एक्यूरेट नहीं जाने वाला मैं, ठीक है। तो अगर आप पाँच परसेंट का गैप देखेंगे, अब मैंने पाँच परसेंट क्यों लिया, सबसे पहले ये सोचिए, पाँच परसेंट लेने का रीज़न ये है कि ये है Bitcoin, ठीक है। अब Bitcoin में क्या होता है कि Bitcoin की total market cap is more than a trillion dollars, तो हम ऐसा दस परसेंट मतलब इतना वॉलेटिलिटी नहीं देख सकते, तो हमें कहीं ना कहीं पाँच से सात परसेंट के बीच में रिवॉल्व करना पड़ेगा। अब मैं ये जो सरप्लस की बात कर रहा हूँ कि पाँच से सात परसेंट, ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगा, तो इसके लिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं आने वाली एक दो वीडियोस के बीच में या उसके बाद मैं एक वीडियो बना दूंगा जिस पे आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो मैं पाँच सात परसेंट ले रहा हूँ वो क्यों ले रहा हूँ, ठीक है। अब जो है उसने किया है, क्या किया है उसने, एक जो मतलब Bitcoin का अभी आप स्ट्रक्चर समझिए, Bitcoin ने मंथली, वीकली और डेली द्वारा सपोर्टेड एक जो डिमांड जोन है उसको हिट किया है, ठीक है। तो इस हफ्ते में, आज हम मंडे पे बैठे, इस हफ्ते में ये ऊपर जाएगा, ऐसा अभी के स्टैट्स कहते हैं। ट्रेंड जो है वो साइडवेज अपर है, मतलब ना डायरेक्ट अपर है ना पूरा साइडवेज है। और ये जो, ये जो है मतलब जो अभी इसने हिट किया है ये golden line, that is a line which is five percent surplus of monthly, weekly और डेली के डिमांड जोन पे। तो इस हिसाब से ये आ, कहना ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि प्राइस जो है अब ऊपर जाने वाली है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो करता हूँ समाप्त, और I hope next Sunday या नेक्स्ट मंडे जब मैं लाइव आऊँगा, वीडियोस तो दो दिन आती हैं, फ्राइडे को आती है और मंडे को आती है, लाइव में कभी भी आ सकता हूँ। तो जब मैं लाइव आऊँगा तब हम इस चीज़ पे बात कर सकते हैं कि इसका क्या हुआ। अभी के लिए मैं एक स्क्रीनशॉट लेके रख लेता हूँ और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।